खाली का मतलब मुझे नहीं पता।
बनाने वाला। आप एक ईश्वर में मानते, एक खुदा में मानते या अनेक खुदा में मानते?
नहीं, मैं तो सभी जगह जाता हूँ, मंदिर जाता हूँ, मस्जिद जाता हूँ, लेकिन मैं किसी को मानता नहीं।
नहीं
मैं सिर्फ यही मानता हूँ कि एक एक कोई ऑलमाइटी है, एक पावर जो है,
नहीं नहीं, मैं मैं भी मंदिर जाता हूँ, मस्जिद, मैं भी मैं भी मंदिर मैं भी मंदिर जाता हूँ, मस्जिद जाता हूँ।
एक पावर जो है जो हमको रूल करती है, मैं उस चीज़ को मानता हूँ।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं एक और नई वीडियो लेके। Dr Zakir Naik से एक भाई ने जो है वो सवाल किया, हिंदू भाई ने। तो बिना किसी देर किए वीडियो की तरफ चलते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर बाद में इसके ऊपर जो है वो तज़किरा करेंगे।
जी नमस्कार ज़ाकिर साहब, मेरा नाम है राजेश्वर, मैं नवी मुंबई नेरुल से आया हूँ और मुझे यहाँ पर लेकर आया है मेरे दोस्त श्री अजीम मुल्तानी ने। तो मैं एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता हूँ। तो मेरा ये कहना है, हम जो लोग बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ, मुसलमान बोलता है मैं मुसलमान हूँ, सिख बोलता है मैं सिख हूँ, क्रिश्चियन बोलता है मैं ईसाई हूँ, तो सब लोग अपने अपने धर्म का अपना परिचय देते हैं। तो मेरा सवाल ये है कि इस धर्म को बनाया किसने है, और अगर बनाया है तो किस मकसद से बनाया है? क्या हम सिर्फ एक धर्म को मान नहीं सकते हैं जो कि इंसानियत धर्म है, और कोई धर्म को न माने, न हिंदू न मुस्लिम न सिख न ईसाई, और किसी भी धर्म को कबूल करवाना क्या ज़रूरी है?
भाई साहब का अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है।
और एक सवाल साथ में इसमें जुड़ा हुआ है सर, मैं पूछना चाहूँगा, बिना किसी धर्म को कबूले बगैर क्या इंसान नेक और सही रास्ते पे चल नहीं सकता है? और ये जो अपने अपने धर्म के गुरु हैं वो किस लिए अपने धर्म का प्रचार करते हैं और किस मकसद से करते हैं? ये मेरा प्रश्न है।
भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है कि लोग कहते हैं मैं हिंदू हूँ, मैं मुस्लिम हूँ, मैं सिख हूँ, मैं ईसाई हूँ, तो ये धर्म को किसने बनाया? धर्म होना चाहिए कि सिर्फ, बिल्कुल सही है, धर्म होना चाहिए कि, और वो होना चाहिए इंसानियत। भाई साहब पूछते धर्म होना चाहिए कि, फिर पूछते क्या धर्म को कबूल करना जरूरी है, और क्या एक धर्म में मानना जरूरी है? भाई साहब ने अच्छा सवाल किया कि कोई कहता है मैं मुस्लिम हूँ, कोई कहता है मैं हिंदू हूँ, कोई कहता है मैं ईसाई हूँ, कोई कहता है सिख हूँ। ये धर्म को किसने बनाया? और धर्म होना चाहिए एक। आपका पहले भाग जो सवाल का बिल्कुल सही है। quran में अल्लाह ताला फरमाते सूरह अल इमरान में सूरा नंबर तीन आयत नंबर उन्नीस में, इन्न दीन इंदल्लाहिल islam, अल्लाह के नज़दीक सिर्फ एक ही दीन सही है, वो है अपनी ज़िंदगी अल्लाह के, खुदा के, ईश्वर के, भगवान के अहकामात के मुताबिक बसर करना। तो दीन होना चाहिए एक ही। ये इतने दीन किसने बनाया? इंसानों ने बनाया। हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा रब, हमारा ईश्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्लाह सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मजहब बनाया, वो है अमन हासिल करना, शांति हासिल करना, सलामती हासिल करना, अपने खालिक के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने के बाद। इसीलिए दीन मज़हब खालिक ने सिर्फ एक ही भेजा, लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गई, मिलावट होते गई। मिलावट होने की वजह से अल्लाह ने दूसरे नबी भेजे, दूसरी किताब भेजी, फिर मिलावट हुई और दूसरे पैगंबर भेजे और एक किताब भेजे उसे सही करने के लिए। इस तरीके से अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि अल्लाह ने इस ज़मीन पे एक लाख चौबीस हजार पैगंबर भेजे, कई किताबें भेजे, आखिरी किताब कुरान मजीद। कुरान में लिखा है सूरह राद में सूरा नंबर तेरह आयत नंबर सात, वलिकुल्लि कौमिन हाद, कि हर कौम पे मैंने पैगंबर भेजा। सूरह राद सूरा तेरह आयत नंबर सात। और सूरह राद सूरा नंबर तेरह आयत नंबर अड़तीस में कि हर दौर में हमने एक किताब नाजिल की, आखिरी किताब है कुरान, आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे खालिक ने एक ही मज़हब भेजा, हमने उसमें मिलावट पैदा की। मज़हब का अगर सही मानी ले, हिंदू की क्या मानी? हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदुस्तान में रहता है, जो इंडस वैली के इस तरफ रहता है, उसे कहते हैं हिंदू। ये लफ्ज़ सबसे पहले बार इस्तेमाल किया था अरबों ने हिंदुस्तानी के लिए। इस लफ्ज़ के एतबार से मैं हिंदू हूं। उसके बाद लोगों ने कहा कि नहीं, हिंदू वो है जो बुत परस्ती करता है, वो गलत है। तो सही मानी हिंदू के मैं हिंदू हूं। ईसाई के मानी क्या? ईसाई के मानी जो ईसा अलैहिस्सलाम के पैगाम पे अमल कर रहा है, ईसा अलैहिस्सलाम ने जो चीज सिखाई उस पे अमल करता है। मैं कहता हूं कि मैं जो अपने आप को ईसाई कहते हैं उससे ज्यादा ईसाई हूं, क्योंकि मैं ईसा अलैहिस्सलाम के बातों पे और अमल करता हूं बनिस्बत वो लोग जो अपने आप को ईसाई कहते हैं। तो उस लिहाज से मैं और पक्का ईसाई हूं। जू का मतलब क्या? जू का मतलब वो जो खुदा से, अल्लाह से मोहब्बत करता है। मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं। मुस्लिम के मानी क्या? मुस्लिम के मानी वो इंसान जो अमन सलामती हासिल करता है अपनी जिंदगी को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक बसर करने के बाद। मैं मुस्लिम हूं।
आप समझ रहे? ये मिलावट बाद में आई, जो ईसा अलैहिस्सलाम ने सीखा उसमें मिलावट आई। तो धर्म सिर्फ एक होना चाहिए। आपका दूसरा भाग, हम क्यों ना सिर्फ इंसानियत पे अमल करें। भाई साहब, आप अच्छे मुसलमान बनने के लिए सबसे पहले आपको अच्छा इंसान बनने पड़ेगा। अच्छा इंसान बनना मतलब, एक मिसाल दे रहा हूं जो मैंने कल दिया था, अच्छा इंसान बनना मतलब स्कूल पास करना, अच्छा मुसलमान बनना मतलब पीएचडी। तो पीएचडी करने के लिए पहले दसवीं तो पास करने पड़ेगा, दसवीं पास करने के बाद ही पीएचडी कर सकते। आप बोले दसवीं के बाद मैं खुश हूं, नहीं, मैं पीएचडी के बाद खुश हूं। तो अच्छा मुसलमान बनने के लिए अच्छा इंसान बनना जरूरी है। जैसा मैंने शुरू में कहा, आप एक मुझे islam की तालीम बताओ जो इंसानियत के खिलाफ है, एक भी नहीं। तो islam मजहब भी इंसानियत का है, लेकिन इंसानियत के अलावा और चीज आपको सिखा रही है। क्या कह रही है? शराब मत पियो। अब इंसानियत में शराब पी सकते क्या नहीं? इंसानियत की किताब में आप शराब पी सकते। हमारा खालिक बोलता है नहीं, शराब पीने से क्या होता है? आज जितने बलात्कार हो रहे, अस्सी फीसद से ज्यादा जो आदमी बलात्कार कर रहा है या वो औरत जिस पे बलात्कार हो रहा है, या दोनों, तीनों में से एक शराब के नशे में था। इधर वो बलात्कार करने वाला शराब के नशे में था, या जो औरत पे बलात्कार हुआ गया, या दोनों शराब के नशे में थे, अस्सी फीसद। इसलिए हमारा खालिक, हमारा रब कहता है शराब मत पियो। इंसानियत कहती है शराब पियो। अब किस में मानेंगे, इंसानियत या रब में? तो इसीलिए मुस्लिम बनना इंसानियत का पीएचडी है। अच्छा इंसान बनना मतलब स्कूल पास करना। मैं बिल्कुल आपसे सहमत हूं, अच्छा इंसान पहले बनो फिर मुस्लिम बनो। अच्छा मुसलमान बनने के लिए रब की इबादत करना जरूरी है। आपने पूछा कि कोई मजहब को फॉलो करना जरूरी है? बिल्कुल। अगर आपके पास रूल्स रेगुलेशन नहीं है, आप जब स्कूल में जाएंगे आप बोलेंगे स्कूल के रूल्स को फॉलो करना जरूरी है क्या? मैं एक दिन पीले कपड़े पहनूंगा, एक दिन नीले कपड़े पहनूंगा, एक दिन लाल। नहीं, रूल फॉलो करो। सब लोग साथ में ए बी सी डी, नहीं मैं ए सी डी बी पढ़ूंगा, जेड पढ़ूंगा, नहीं A B C D E F G, कायदे से पढ़ो। आप कोई कायदा फॉलो, आप बोलेंगे रूल फॉलो करना जरूरी है, मैं लेफ्ट हैंड पे नहीं चलाऊंगा, राइट हैंड पे चलाऊंगा। हिंदुस्तान में तो राइट हैंड ड्राइव, अमेरिका में तो लेफ्ट हैंड ड्राइव। नहीं, लाल के ऊपर मतलब मैं जाऊंगा, ग्रीन मतलब मैं ठहर जाऊंगा। रूल नहीं फॉलो करेंगे तो कैसा जिएंगे, कैसा गाड़ी चलाएंगे? तो जब गाड़ी चलाने के लिए रूल फॉलो करने पड़ता है तो जिंदगी बसर करने के लिए रूल नहीं फॉलो करेंगे। ये जाहिल इंसान कहेगा, होशियार इंसान नहीं। और मैं समझता हूं आप तो होशियार इंसान है। गाड़ी चलाने के लिए रूल चाहिए, स्कूल में जाने के लिए रूल चाहिए, जिंदगी बसर करने के लिए रूल नहीं। आप बोलेंगे मैं नाक में से खाऊंगा, चलेगा नहीं, मैं मुंह में से खाऊं।
आप समझ रहे? तो ये हमारा खालिक। आप जब बीमार होते किसके पास जाते? डॉक्टर के पास जाते। डॉक्टर को इल्म है इंसान के जिस्म के बारे में, वो खालिक और सबसे बड़ा डॉक्टर है, वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है। इसीलिए खालिक जो कहता है, हम आपको बनाने वाला जो कहता है, उसके अहकामात पे चलने से अच्छे मुसलमान बन सकते और सबसे ज्यादा सफल मुसलमान बन सकते और इंसान बन सकते। मैं पूछना चाहता हूं, आप मानते हैं खालिक में
खाली का मतलब मुझे नहीं पता।
बनाने वाला? आप एक ईश्वर में मानते, एक खुदा में मानते या अनेक खुदा में मानते?
नहीं, मैं तो सभी जगह जाता हूँ, मंदिर जाता हूँ, मस्जिद जाता हूँ, लेकिन मैं किसी को मानता नहीं।
नहीं
मैं सिर्फ यही मानता हूँ कि एक एक कोई ऑलमाइटी है, एक पावर जो है,
नहीं नहीं, मैं मैं भी मंदिर जाता हूँ, मस्जिद, मैं भी मैं भी मंदिर मैं भी मंदिर जाता हूँ, मस्जिद जाता हूँ।
एक पावर जो है जो हमको रूल करती है, मैं उस चीज़ को मानता हूँ।
एक पावर, दो पावर नहीं ना, वही तो पूछ रहा हूं मैं, एक पावर को मानते हैं, दो पावर को मानते?
एक पावर जो है मैं मानता हूँ जिस एक ही पावर को मानता हूँ,
मैं भी एक पावर को मानता हूं, मंदिर भी जाता हूं, मस्जिद भी जाता हूं, लेकिन मंदिर जाके बुत परस्ती नहीं करता हूं, मूर्ति पूजा नहीं करता हूं, क्योंकि वो पावर कहती है मूर्ति पूजा मत करो। मूर्ति मतलब वो पावर वाले को आप कम पावर दे रहे, बराबर ना? तो हिंदू मजहब कहता है मूर्ति पूजा मत करो, ईसाई मजहब कहता है मूर्ति पूजा मत करो, कुरान कहता है मूर्ति पूजा मत करो। एक पावर, उसको पावर कहो, ईश्वर कहो, खुदा कहो, अल्लाह कहो, लेकिन एक है ना कि दो है?
एक ही है।
बिल्कुल एक पावर को मानते यानी एक ईश्वर को मानते, एक खुदा को मानते, एक अल्लाह को मानते।
बिल्कुल। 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 बिल्कुल।
आप मानते हैं कि बुत परस्ती, मूर्ति पूजा गलत है?
गलत तो है लेकिन मैं करता हूँ,
हाँ, यही तो बात है। आप मानते हैं गलत, अल्हम्दुलिल्लाह, करते वो वो गलत करते।
क्योंकि वो चलते आ वो चलते आ रहा है, बचपन से चलते आ रहा है, चलते आ रहा है।
हाँ, मेरे परदादा भी कहते थे कि जमीन चपटी है, लेकिन मैं जब स्कूल में जाता हूँ डॉक्टर बन गया।
लेकिन बट हम मूर्ति की पूजा करने की वजह से मैं मानता हूं कि मैं गॉड फियर हूं, मुझे डर है, मैं कोई गलत काम से बचता हूं।
बट मेरे वालिद के, हाँ, गलत काम करते लेकिन गलत काम से बचते, दोनों में टकराव है। आप गलत काम से बचते फिर बोलते गलत काम करते।
मूर्ति की पूजा करने से मैं गलत काम से बचता हूं, ऐसा मैं मानता हूं।
आप आपने कहा कि आपने कहा मूर्ति पूजा करना गलत है, मैं मूर्ति पूजा करता हूं, गलत काम से बचता हूं, तीनों में टकराव है। मैं हिंदी में ज़रा कमज़ोर हूं। आपने कहा कि मूर्ति पूजा करना गलत है, लेकिन फिर भी मैं करता हूं और गलत काम से बचता हूं, दोनों कॉन्ट्रडिक्टिंग है। शराब पीना गलत है, फिर भी पीता हूं और गलत काम नहीं करता।
नहीं, मैं नहीं मैं नहीं पीता मैं नहीं पीता हूँ।
अरे पीऊंगा तो बलात्कार करूंगा ना। नहीं, आप नहीं पीते, अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह।
<laughs>
आपके वेद में लिखा है, बाइबल में लिखा है, कुरान में लिखा है, तो क्यों करते? बचने का है तो उस पावर, उस ताकत, उस अल्लाह, उस खुदा, उस भगवान के अहकामात पे अमल करो।
मूर्ति पूजा करने से क्या मिलेगा आपको? आप कुरान मजीद पढ़ो, कुरान मजीद आखिरी पैगाम है उस पावर का। तो अगर आप जानते हैं कि मूर्ति पूजा गलत है तो गलत काम से क्या सही रास्ता मिल सकता है? चोरी करना गलत है, लेकिन मैं क्या करता हूं? चोरी करता हूं और गरीबों में बांटता हूं, सही है?
गलत है।
गलत है। चोरी करना गलत है, आप मानते। क्या चोरी करता हूं लेकिन गरीबों में बांटता हूं? अरे गरीबों में बांटने का तो मेहनत करके बांटो ना, चोरी करके मेहनत मत करो, मेहनत करके मेहनत करो और हलाल की कमाओ और गरीबों में बांटो। उसी तरीके से जो आप जानते हैं मूर्ति की पूजा गलत है, फिर क्यों करते? क्योंकि आपके परदादा करते आए हैं। मेरे परदादा कहते थे दुनिया चपटी है, लेकिन मैं कहता हूं दुनिया दुनिया गोल है क्या चपटी है?
गोल।
आपके परदादा क्या कहते थे, चपटी क्या गोल?
गोली कहते थे।
परदादा, आपके बाप दादा ने परदादा कभी हजार साल पहले।
<laughs> गोली। गोली कहते थे। <laughs> बिल्कुल। <laughs> पता नहीं।
आपके दादा का नाम क्या था? हाँ, तो आप खाली हवा में फेंक रहे हैं।
<laughs>
इंसानियत हजार साल पहले कहती थी कि दुनिया चपटी है। आपके परदादा का नाम क्या? मैं नाम लिखूंगा ना साइंटिस्ट बुक में। आपके परदादा का नाम क्या है?
पता नहीं,
आपके परदादा क्या कहते थे, दुनिया चपटी है क्या गोल है?
मैं कुछ नहीं कह सकता इसके बारे में क्योंकि मैंने सुना नहीं है।
हाँ बराबर।
<laughs> क्या कहते थे। <laughs>
लेकिन साइंस कहती है मेरे परदादा और आपके परदादा कहते थे कि चपटी है। आप मानते हैं चपटी है? नहीं, क्योंकि आप तरक्की कर चुके। जब तरक्की करते हैं गलत चीज को छोड़ देने का है। अभी बुत परस्ती करेंगे या छोड़ देंगे?
कोशिश करूंगा छोड़ने की।
हाँ, ये बात हुई ना, ये मर्दानी बात हुई ना। माशाअल्लाह, ये अच्छी बात है कि भाई साहब मानते एक पावर में, एक खुदा में, एक ईश्वर में, एक भगवान में बुत परस्ती गलत है और कोशिश करेंगे इसको छोड़ने के। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है?
पता नहीं, मुझे नहीं मालूम।
इसीलिए मैं चाहूंगा कि आप कुरान मजीद पढ़िए।
जी।
मैं आपको कुरान मजीद का तर्जुमा दूंगा, अंग्रेजी जानते तो अंग्रेजी में दूंगा, हिंदी जानते हिंदी में दूंगा।
जी।
पढ़िए, इससे आप हिदायत पाएंगे और इंशाअल्लाह जो भी मुश्किलात है आप मुझे पूछ सकते हैं या हमारे इदारे को लिख सकते हैं। और जब आप एकदम संतुष्ट हो जाएंगे कि सही किताब है, फिर आप एकदम अच्छे, अभी आप इंसान हैं, अच्छे इंसान हैं और अच्छे पीएचडी बनेंगे। उस दिन का मैं इंतजार करूंगा। Hope that answers the question.
शुक्रिया, शुक्रिया, शुक्रिया।
तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो जिसमें dr zakir naik से एक भाई ने जो है वो सवाल किया। उन्होंने कहा ये मज़हब कहाँ से आए हैं, ये मज़हब किसने बनाए हैं, और मतलब इन मज़हबों को होना ज़रूरी भी है या नहीं, या ऐसा नहीं हो सकता कि कोई भी मज़हब ना हो, हर इंसान जो है वो अपना मतलब एक नेक काम करके जो है वो नेक नेक दिल रख के जो है वो चले, मज़हब कोई भी ना हो, बस इस तरह से जो है ना वो चलता रहे। जिसके जवाब में dr zakir naik ने जो है वो काफ़ी लंबा एक्सप्लेन किया, हर एक चीज़ जो है वो उनके सामने रखी, हर एक चीज़ जो है वो एक्सप्लेन की।
उनको समझाया और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग गुफ्तगू भी आप लोगों ने सुनी होगी, उनकी एंड पे जो है वो हुई है आपस में, जिसमें उन भाई ने जो है वो मूर्ति पूजा तो मतलब उसको गलत कह दिया कि वो वाकई में ही गलत है, लेकिन उन्होंने कहा मैं कोशिश करता हूँ। असल में या ये बात ये होती है कि कोई भी इंसान जो है ना वो इतना ईजीली जो है वो नहीं छोड़ सकता, वही छोड़ता है जिसको अल्लाह ताला हिम्मत दे, दे जिसको हिदायत का रास्ता दे, जिसको जो है वो ताकत दे इस चीज़ से लड़ने की। क्यों? क्योंकि ख़ासकर इंडिया में जो है वो कोई इंसान जो है अगर मुसलमान बन रहा है ना तो उसका मतलब उसके पास एक दिल होना ज़रूरी है, एक बड़ा दिल होना। क्यों? क्योंकि उसको सोसाइटी छोड़ देती है, उसको उसके घर वाले सबसे ज़्यादा ख़ास रिश्ते उसके माँ बाप उसको जो है वो छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि वो मतलब अपना मज़हब जो है वो चेंज कर कर लेता है। लेकिन ये एक Dr Zakir Naik ने एक वीडियो में कहा था कि आप लोगों ने मतलब इससे जो है ना वो ये नहीं करना कि उनको छोड़ देना है, आपने अपने अंदर इतना चेंज लाना है, अपने आप को इतना चेंज कर लेना है कि वो लोग आपसे मुतासिर हो जाएं कि यार ये तो पहले बड़ा मतलब किसी और किस्म का शख्स था, लेकिन अब जो है ये और किस्म का शख्स हो गया, बहुत ज़्यादा बेहतर राह पे आ गया। इस तरह से मुतासिर करना है कि वो भी islam में जो है वो कन्वर्ट कर लें खुद को, वो भी मतलब कहें कि जहाँ पे हमारा जो है वो मतलब बेटा या बेटी गई है, एक वो अच्छी जगह है, वो एक सीधी राह है, तो हम भी उधर ही जाते हैं। ये Dr Zakir Naik का कहना था। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।